हेलो मेरे प्यारे बच्चों, welcome to the Doubtnut. स्वागत है आप सभी का आपकी science की क्लास में और मैं हूं आपकी मेंटोर हिमानी एंड मैं आपको आज आपकी science क्लास की फिजिक्स का चैप्टर नंबर वन, जो कि क्लास term 2 का चैप्टर नंबर वन है cbse के सिलेबस में, वो कराने जा रही हूं, that is electricity. तो बच्चों electricity क्या है? आप अपने आसपास, अभी आप अपने आसपास बैठे हुए देख सकते हैं, आप अपना फोन देख रहे हैं, आप अपना लैपटॉप देख रहे हैं, किस वजह से चल रहा है? किस वजह से चल रहा है? Electricity की वजह से। एट द सेम टाइम आपके सर के ऊपर पंखा होगा, एसी होगा, लाइट होगी, जिसकी वजह से आप रात में देख पाते हैं, दिन में भी आपको जरूरत पड़ती है। वो सभी की सभी चीजें किस वजह से चल रही हैं? Electricity. इसका मतलब है बच्चे electricity एक बहुत बड़ा हमारे पास रीजन है कि हमें उसको पढ़ने की और समझने की बहुत जरूरत है कि आखिर एक्चुअली में electricity है क्या। क्या आपने बैठे-बैठे कभी सोचा है electricity किस चीज से बनी होती है? क्या electricity किस चीज से बनी है, उसमें क्या पार्टिकल्स हैं, या क्या ऐसी भी कोई चीज होती भी है या नहीं होती है? या फिर जो इतनी दूर से electricity आपके घरों तक आ रही है वो किस वजह से आ रही है, या क्या वो कैसे आ रही है, उसके साथ रीजन क्या है यहाँ तक आने का। तो आज बच्चों मैं आपके लिए इन सभी क्वेश्चंस का आंसर लेके आपके लिए आपका इजी बना के मैं आपके लिए आज इस क्लास में लेकर आई हूं। तो बच्चों आज हम स्टार्ट करने वाले हैं electricity, जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट चैप्टर है term 2 के लिए। term 2, अब टर्म 1 में जो हो गया सो हो गया, अब हमारा एम क्या है, हम term 2 फाड़ देंगे, हम साथ में मेहनत करेंगे, क्वेश्चन की प्रैक्टिस करेंगे और जोरों शोरों से पूरा का पूरा चैप्टर, पूरा का पूरा चैप्टर अच्छे से रिवाइज करके उसको समझ के उसके क्वेश्चंस करके अपने एग्जाम को फोड़ देंगे। ठीक है बच्चों, आगे चले चलिए तो आज की हम क्लास शुरू करते हैं अपनी electricity की डेफिनेशन से। बच्चे electricity होती क्या है? ये पहला वर्ड आप देख रहे हो इलेक्ट, इसका मतलब क्या है? इलेक्ट, इलेक्ट का मतलब होता है charges and study of the study of these charges is called electricity. Simple C definition है, स्टडी ऑफ क्या है सिंपल सी definition? Study of the charges is electricity. या फिर मैं ये बोल दूं the branch of physics that deals with the study of charges is called electricity. ठीक है बच्चे, अब इस electricity के भी दो पार्ट होते हैं। दो पार्ट कौन कौन से हैं? एक है हमारे पास स्टैटिक electricity और दूसरा है हमारे पास करंट electricity. बच्चे स्टैटिक का मतलब क्या है? स्टैटिक का मतलब होता है हमारा रेस्ट।
एंड करंट का मतलब होता है that something is in motion. Static का मतलब रेस्ट की बात हो गई, अब करंट का मतलब मोशन की बात हो गई। अब हमारे पास electricity मैं आपको बता चुकी हूँ, it is the study of charges. तो हम ये बोल सकते हैं कि स्टैटिक electricity क्या है हमारे पास, क्या है हमारे पास static electricity? Study of charges at rest is static electricity. At the same time जब हम study of charges in motion कर रहे हैं, study of charges in motion कर रहे हैं, तो वो हो गई हमारे पास करंट electricity. बच्चे अब आपका जो क्लास टेंथ का सिलेबस है उसमें आपको स्टैटिक electricity तो नहीं पढ़नी है। स्टैटिक electricity आपकी इलेवेंथ में आएगी, that is electrostatics. उससे पहले आज हमें आपके टेंथ के सिलेबस में स्टार्ट करना है करंट Electricity. करंट electricity इसका मतलब है आपको जब करंट यानी कि जो करंट है हमारे पास, जो चार्जेस हैं जब वो मोशन में है, जब चार्जेस मोशन में है उनका स्टडी करना है, रेस्ट में है वो हमें बाद में पढ़ना है। पर इस चीज के लिए आगे बढ़ने से पहले, electricity को स्टार्ट करने से पहले, यानी कि करंट electricity को स्टार्ट करने से पहले हम पहले ये समझ लेते हैं इन दोनों में डिफरेंस है क्या एक्चुअली में। हम आगे बढ़ने तो जा रहे हैं, हमें डिफरेंस भी तो पता होना चाहिए। ये देखिए बच्चे, आपने, आपको पुरानी क्लासेस में आपको एक एक्सपेरिमेंट कराया होगा, एक प्लास्टिक का स्केल लो, उसको सर पे रब करो बहुत देर तक, एंड then कुछ पीसेस ऑफ पेपर पे ऐसे जैसे इन्होंने हमने प्लास्टिक की कॉम ली है, इन पीसेस ऑफ पेपर में हमें इसके पास लाएँगे तो वो जो हमारी कॉम होती है इसे अट्रैक्ट कर लेगी। ये किस फिनोमिना की वजह से होता है? ये किस फिनोमिना की वजह से होता है? क्योंकि हमारी कॉम जब हम उसको रब करते हैं तो वो चार्ज हो जाती है। क्या हो जाती है? हमारी कॉम चार्ज हो जाती है। उसी वजह से जो हमारे पीसेस ऑफ पेपर में होते हैं उनमें और उसमें भी ऑलरेडी चार्ज प्रेजेंट होता है, जिसकी वजह से ये पीस, पीस ऑफ पेपर को हमारा अट्रैक्ट कर लेती है। अग्रीड? अग्रीड इस बात से? तो बच्चे हम अब ये देखो, अगर मैं इस प्लास्टिक की कॉम की जगह या फिर आपको प्लास्टिक के स्केल की जगह अगर स्टील का स्केल दे दूँ तो क्या ये पॉसिबल होगा? जल्दी से कमेंट सेक्शन में मुझे ये बताइए, क्या ये पॉसिबल होगा या नहीं होगा? बच्चे नहीं होगा। क्यों? क्योंकि हमारे पास स्टैटिक electricity में एक चीज है, that is insulator. जो हमारे पास स्टैटिक electricity है वो इंसुलेटर्स में ही होती है।
क्यों बच्चा? क्योंकि हमें पता है इंसुलेटर की डेफिनेशन से इंसुलेटर क्या है, जो अपने आप से करंट को पास ना होने दे, ठीक है, जो अपने आप से करंट को पास ना होने दे। इसका मतलब है जब मैंने प्लास्टिक के स्केल को रब करा, वो पास तो करेगा नहीं उस चार्ज को, क्या करेगा, एक्यूमुलेट कर लेगा। इसका मतलब क्या है, चार्ज को एक्यूमुलेट करने का मतलब क्या है बच्चों, कलेक्ट कर लेगा अपने एज पर, अपने एज पर कलेक्ट कर लेगा, जिससे कि वो जो एज जो हमने रब करी थी अपनी कॉम की, वो उन पीस ऑफ पेपर को अट्रैक्ट कर लेगी। Clear? At the same time अगर यही चीज आपकी करंट electricity में, अगर यही चीज आपकी कंडक्टर, कंडक्टर ही कंडक्ट करता है, तो हमारी जो करंट electricity है हम उसमें कंडक्टर की बात करेंगे, स्टैटिक electricity में हम इंसुलेटर्स की बात करेंगे, क्योंकि यही, यही करेंगे चार्ज को एक्यूमुलेट, ये कंडक्टर नहीं करेंगे। इसी एक्यूमुलेशन की वजह से हमारे पास जो अट्रैक्शन का फिनोमिना जो हमें इस कॉम में दिख रहा है ये होगा। ठीक है, नेक्स्ट एग्जाम्पल ये देखो बच्चों, अब हमारे पास जो ये बलून है ये भी इंसुलेटर है, रबड़ का बना होता है ना, रबड़ हमारे पास इंसुलेटर है। तो बच्चे ये जो बलून है, जब हमने इसको सिल्क के क्लॉथ से रब किया या किसी भी ऐसे क्लॉथ से रब किया जो इस बलून को चार्ज कर सके, तो क्या होगा, इसके जो बलून का इस ये वाला सरफेस होगा इस पे चार्ज डेवलप हो जाएगा। मैं ये नहीं कह सकती कि पॉजिटिव चार्ज होगा या नेगेटिव चार्ज होगा, बट कोई ना कोई मैं मान रही हूँ पॉजिटिव चार्ज डेवलप होगा। अब हमारे पानी में भी किसी तरीके का चार्ज होगा, और ये मैं मान लिया। अब जब ये पानी की जो धार है, जैसे ही मैं बलून ला रही हूँ, सीधी जाने की बजाय इसकी तरफ ऐसे मुड़ के अट्रैक्ट हो जा रही है। ये दिख रहा है, ये देखो ऐसे पानी की धार अट्रैक्ट हो जा रही है। क्यों हो जा रही है? क्योंकि इस पानी पे नेगेटिव चार्ज था एंड अपोजिट अट्रैक्ट्स, इसी वजह से ये दोनों एक दूसरे को अट्रैक्ट कर रहे हैं। ये बात हो गई हमारी स्टैटिक electricity की। हम इसके बारे में बाकी सारी क्लासेस में चर्चा करेंगे, यानी कि आगे आने वाली क्लासेस में इलेवेंथ में ट्वेल्थ में इसके बारे में चर्चा करेंगे। एट द सेम टाइम बच्चे आज हमें क्या पढ़ना है, आज हमें पढ़ना है करंट electricity. मतलब कि जब चार्जेस किसी कोई भी चार्जेस जब हमारे मोशन में है, ये जो इलेक्ट्रॉन दिख रहे हैं आपको या चार्जेस दिख रहे हैं आपको, जब ये मोशन में है इस वायर के अंदर, तब क्या क्या होता है और कैसे होता है, हम उसके बारे में स्टडी करने वाले हैं। क्लियर बच्चा? हमने electricity को डिफाइन करा अभी, उसके बाद हमने स्टैटिक electricity पढ़ी जो कि study of charges at rest है, देन हमने करंट electricity पढ़ी that is study of charges at motion. ठीक है, आइए अब हम नेक्स्ट स्लाइड से अपनी स्टार्ट करते हैं जो कि हमारा इस चैप्टर का टॉपिक नंबर वन है कि हमारे इलेक्ट्रिक चार्जेस क्या होते हैं। इलेक्ट्रिक चार्जेस, आप लोगों ने बहुत बार सुनी होगी ये चीज, पॉजिटिव चार्ज नेगेटिव चार्ज, दो तरीके के चार्जेस होते हैं। चलिए उसको पहले पॉजिटिव नेगेटिव से पहले भी इसके बारे में एक चीज समझते हैं। जैसे मैं आपको कह रही हूं आपके पास ये बॉल है, ये एक बॉल है, मैं अगर कह दूं इस बॉल का मास जीरो है, कोई सेंस है इस बात की? कोई सेंस है इस बात की कि मेरे पास एक इलेक्ट्रिक बॉल है उसका मास जीरो है? कोई सेंस नहीं हुई इस बात की। इस बात की कोई सेंस मतलब क्या? मैं आपको कह रही हूं एक बॉल है उसके अंदर मास ही नहीं है, ये तो बात ही कुछ नहीं हुई। चाहे बॉल कितनी पतली, कितनी छोटी, कितनी ही मास, कितनी ही हल्की हो, कुछ ना कुछ तो मास होगा, कुछ ना कुछ एम मास तो होगा उसके अंदर। इसका मतलब है अगर मैं बोल रही हूँ मास नहीं है उस बॉल के अंदर, मतलब कि वो चीज एग्जिस्ट ही नहीं करती, नॉन एग्जिस्टिंग है ये चीज, नॉन एग्जिस्टिंग है। मतलब कि जो मास है किसी भी चीज की फंडामेंटल यूनिट है, उसको एग्जिस्ट कराने के लिए ये हमारे पास फंडामेंटल यूनिट है। बेटा उसी तरीके से मैं बोल रही हूँ जो इलेक्ट्रिक चार्ज है वो किसी भी मैटर की फंडामेंटल यूनिट है, फंडामेंटल यूनिट है। इसका मतलब क्या हुआ कि हर एक बॉडी में चार्ज तो प्रेजेंट होगा, चार्ज तो प्रेजेंट होगा। ये एक फंडामेंटल यूनिट है किसी भी मैटर की, ठीक है। ये बात क्लियर हुई? क्लियर हुई? हम आगे बढ़े या रिपीट करें? जल्दी से मुझे कमेंट सेक्शन में आपको बताना है। बच्चे आपको कोई भी किसी भी पॉइंट पे इस चैप्टर में डाउट आता है, आपको कोई क्वेश्चन नहीं समझ में आता है, आपको कुछ क्वेश्चन में क्वेरी है, आप कमेंट सेक्शन में मुझसे पूछ सकते हैं, मैं आपको जरूर जवाब दूंगी। एंड आप हमारी, आप हमारे जो भी लेक्चर है अगर आप उसको देखोगे ना, मैं आपको कंफर्म कर रही हूं आपके सेवन मार्क्स पक्के हैं। टोटल सेवन मार्क्स का आपके इस चैप्टर से पूछा जाता है। मैं आपके लिए कल की क्लास में एक आपके लिए मार्क्स डिस्ट्रीब्यूशन लेकर आऊंगी, जिसमें मैं आपको बताऊंगी कौन से टॉपिक से कितना आता है। आज हम पहले थोड़ा सा बेसिक्स पढ़ लेते हैं electricity के बारे में, स्टार्ट कर देते हैं चैप्टर। सेवन मार्क्स के क्वेश्चन में बेटा आपके जो टू मार्क्स हैं, वैसे तो अभी इतनी अनसर्टेनिटी है cbse की तरफ से कि कैसा पेपर आएगा, उन्होंने मे बी तो बोल दिया कि ऑब्जेक्टिव का भी पेपर आएगा और मे बी उन्होंने बोल दिया है सब्जेक्टिव आएगा, ठीक है। तो हमें किस तरीके से करना है, हमें अपनी दोनों तरीके से प्रिपरेशन लेके चलनी है। हम ऑब्जेक्टिव भी करेंगे, सब्जेक्टिव भी करेंगे, हम ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन को सब्जेक्टिव की तरह भी करेंगे, ठीक है बच्चे। हाँ, तो जो टू मार्क्स की हैं ये हमारे पास एमसीक्यूज आते हैं, या एक एक नंबर वाले क्वेश्चन आएंगे, और हमारे पास पांच मार्क्स के क्वेश्चन में एक पांच मार्क का क्वेश्चन आएगा इस चैप्टर से। ठीक है बच्चे, ये बात क्लियर है? तो हमें इस चैप्टर को इतनी अच्छी तरीके से करना है, ये सात मार्क्स हमारे फिक्स हो जाएं, ये तो आएंगे ही आएंगे। उसकी जिम्मेवारी मैं लेती हूं आपकी कि मैं आपके ये नंबर फिक्स करके आऊंगी, बट आपको मेरी क्लास में डेली आना है, अटेंड करनी है, जो चीज समझ नहीं आई पूछनी है, और जो चीज समझ में आई उसको भी अच्छे से रिवाइज करना है। एंड मेरे साथ साथ अगर आप क्वेश्चन भी करेंगे तो आपके पक्का ये सेवन मार्क्स फिक्स है, बस आपको ये सीरीज देखने की जरूरत है। ठीक है बच्चे, अब ये क्या लिखा है ना, बहुत वो हो गया है। ये क्या है कि हमारे पास चार्ज दो टाइप के हैं, एक पॉजिटिव चार्ज है, ये नेगेटिव चार्ज है, सबको पता है। एसआई यूनिट क्या है हमारे पास चार्ज की? चार्ज की एसआई यूनिट है कूलम्ब, और हम उसको सी से डिनोट करते हैं। किससे डिनोट करते हैं? सी से। और चार्ज का सिंबल क्या है? हम कैपिटल क्यू से भी डिनोट कर देते हैं और स्मॉल क्यू से भी डिनोट कर देते हैं, है ना बच्चे? ठीक है, ये बात क्लियर है। आगे बढ़े। अब हमारे पास जो ये है कि, कि हमारे पास प्रोटॉन का चार्ज कितना है और हमारे पास न्यूट्रॉन का चार्ज कितना है। हाँ बच्चे, कितना चार्ज है हमारे पास? प्रोटॉन पे चार्ज होता है और जो इलेक्ट्रॉन पे चार्ज होता है वो बिल्कुल सेम होता है, बट हमारे बस साइन का डिफरेंस है। क्या डिफरेंस है? प्रोटॉन पे हमारे पास चार्ज होता है 1.602 into ten raise to power minus nineteen coulomb, और वहीं at the same time electron पे हमारा चार्ज होता है minus one point six zero two into ten raise to power minus nineteen coulomb. बच्चे ये इंपॉर्टेंट चीज है, ये आपको याद रखनी पड़ेगी। आप चाहे तो ये दो डिजिट भूल जाइए, बस इतना याद रख लीजिए 1.6 into ten to the power minus nineteen coulomb. ठीक है, बस इतना याद रखना है। इस चीज को अपने दिमाग में बिठा लो कि ये चार्ज है इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन पे 1.6 point six into ten to power minus nineteen coulomb. आगे बढ़े, आगे बढ़े, समझ में आ रहा है? मजा आ रहा है लेक्चर देखने में? मजा आ रहा है? चलिए आगे बढ़ते हैं। अब बच्चे, अब हम देख लेते हैं कि चार्ज की प्रॉपर्टीज क्या क्या है, कि चार्ज में क्या क्या प्रॉपर्टीज है। बच्चा पहली प्रॉपर्टी है हमारे पास charges are additive in nature. ठीक है, इसको समझते हैं। मैं आपको कह रही हूं ये मेरे पास एक सिस्टम है, इस पे कई सारे चार्जेस पड़े हैं, plus Q, plus two Q, minus two Q, three Q, minus four Q. अब मुझे इस सिस्टम का टोटल चार्ज निकालना है। किसका? ये जो सिस्टम मैंने बनाया है इसका मैं टोटल चार्ज निकालना चाह रही हूँ। इसका टोटल चार्ज कितना होगा? इसका टोटल चार्ज कितना होगा? इसका टोटल चार्ज होगा विजिबल है सबको? मैं इधर लिख देती हूँ, कोई नहीं बच्चे परेशान नहीं होना, बस साथ साथ अपनी मेहनत करनी है, साथ साथ करती जानी है। सारी चीजें इतनी निचोड़ के मैं आपको अच्छे से बता रही हूँ कि आपके दिमाग में अच्छे से बैठ जाएंगी। तो मैं क्या कह रही हूँ, इसका टोटल चार्ज निकालना है सिस्टम का, तो मैं अब टोटल चार्ज लिखती हूँ। एडिटिव इन नेचर का मतलब है अगर मुझे इस सिस्टम का टोटल चार्ज निकालना है तो मैं सिंपली इसका अलजेब्रिक सम कर दूंगी। सम करने का क्या मतलब है कि जितने भी चार्जेस हैं उनके बीच में उनके साइन के साथ प्लस का साइन लगा दूंगी, ठीक है, plus two Q. At the same time अब माइनस टू क्यू है तो मैं उसको भी ऐड ही करूंगी माइनस साइन के साथ, plus three Q and plus minus four Q. जल्दी बताओ इसका क्या आंसर होगा। I am giving you twenty seconds, जल्दी बताइए कितना टाइम, कितना होगा, क्या होगा इसका आंसर, जल्दी कमेंट बॉक्स में। इसका आंसर टोटल क्या होगा, जीरो कूलॉम, जीरो कूलॉम। कितना होगा, जीरो कूलॉम। ये इसका टोटल चार्ज होगा। ठीक है बच्चे, ये चीज हो गई कि charges are additive in nature, मतलब जितने भी चार्जेस उस सिस्टम में प्रेजेंट है हम उन्हें ऐड कर देंगे। ये हो गई फर्स्ट प्रॉपर्टी। सेकंड प्रॉपर्टी क्या कह रही है, सेकंड प्रॉपर्टी कह रही है charges are always quantized. Quantized का क्या मतलब है बच्चे, क्वांटाइज्ड का मतलब होता है डिस्क्रीट। डिस्क्रीट माने क्या मैडम, तुम्हारा क्वेश्चन आएगा ना मैडम, डिस्क्रीट मतलब क्या होता है बच्चे? डिस्क्रीट मतलब होता है कि हर एक की जो वैल्यू होगी वो सर्टेन इंटीजर मल्टीपल में होगी। क्या मतलब है कि जो चार्ज होगा किसी भी हमारे सिस्टम का वो Q is equals to N E में होगा, और हमारे पास E क्या है, E हमारे पास है चार्ज ऑन प्रोटॉन और इलेक्ट्रॉन 1.6 into ten to the power minus nineteen coulomb. ये जो फॉर्मूला है ये ये बताएगा कि जो ये 1.6 into ten to power minus nineteen coulomb है इसी का इंटीजर मल्टीपल होगा चार्ज हमेशा। ये बात फिक्स है। क्या फिक्स है कि या तो वन ई, या तो हमारे पास वन ई चार्ज होगा, या हमारे पास टू ई चार्ज होगा, या हमारे पास थ्री ई चार्ज होगा। चार्ज क्या है, क्यू चार्ज को डिनोट करता है ना, Q is equal to N E. N की वैल्यू या तो वन हो सकती है, या टू हो सकती है, थ्री हो सकती है एंड सो ऑन, कितनी भी हो सकती है। बट क्या नहीं हो सकती है, Point five E not possible, point six E not possible, one point two E not possible, one point five E not possible. ये नहीं हो सकती। हमारे पास चार्जेस की वैल्यू इंटीजर मल्टीपल में होगी, इसमें नहीं होगी। ठीक है, नेक्स्ट प्रॉपर्टी, ये चीज समझ में आई? समझ में आई तो आगे बढ़ते हैं। चलिए नेक्स्ट प्रॉपर्टी कह रही है हमारे पास like charges repel each other. Like charges का मतलब है जो सेम चार्जेस होंगे ना, यानी कि पॉजिटिव पॉजिटिव नेगेटिव नेगेटिव, ये पेयर हमेशा एक दूसरे को रिपेल करेंगे। ठीक है, हमेशा एक दूसरे को रिपेल करेंगे। एट द सेम टाइम जब अनलाइक चार्जेस होंगे, अनलाइक मतलब डिफरेंट चार्जेस होंगे, वो एक दूसरे को अट्रैक्ट करेंगे। जैसे ये देखो, ये जी I F, ये अट्रैक्ट कर रहे हैं, और जब सेम चार्जेस आ गए एक दूसरे को धक्का दे रहे हैं, दूर जा दूर जा, और जब अनलाइक चार्जेस आ गए वो अट्रैक्ट कर रहे हैं, मतलब अपने पास बुला रहे हैं। ठीक है, ये बात हुई क्लियर। ठीक है, तो प्रॉपर्टीज ऑफ चार्जेस हो गई। नेक्स्ट टॉपिक की ओर बढ़े, नेक्स्ट टॉपिक की ओर बढ़े क्या? चलिए नेक्स्ट टॉपिक क्या है? Conduction of electron, oh sorry, conduction of electric current. Conduction of electric current क्या है मैम? अब अब बच्चे क्या है कि इंसुलेटर कंडक्ट नहीं करते, लेकिन कंडक्टर कंडक्ट करते हैं। ऐसे ही मेटल्स जो हैं वो कंडक्टर होते हैं, और जो नॉन मेटल्स जो मोस्टली होते हैं वो इंसुलेटर होते हैं। तो मैम ऐसा क्या होता है इन दोनों के बीच में अलग कि जो हमारा जो मेटल्स हैं वो तो कंडक्ट करते हैं, लेकिन जो नॉन मेटल्स हैं वो कंडक्ट नहीं करते। तो बच्चे अगर आप अपनी पीरियोडिक टेबल देखेंगे तो आपको एक चीज पता चलेगी क्या, कि जो हमारे नॉन मेटल होते हैं उनका साइज तो होता है छोटा, लेकिन हमारे जो मोस्टली मेटल्स हैं उनका साइज बड़ा होता है। ये मेटल है, मेरे राइट साइड में मेटल है एंड लेफ्ट साइड में नॉन मेटल है। ठीक है, ये क्या लिख रहा है? For any material to become good conductor of electricity they must possess free charge carriers. किसी भी मेटल या फिर किसी भी मटेरियल को गुड कंडक्टर ऑफ electricity बनने के लिए किस चीज की जरूरत है? फ्री इलेक्ट्रॉन की। फ्री इलेक्ट्रॉन क्या है? इलेक्ट्रॉन या सॉरी फ्री चार्ज कैरियर्स, या चार्ज कैरियर्स हमारे इलेक्ट्रॉन्स ही हैं। ठीक है, तो जो ये चार्ज कैरियर्स हैं, ये फ्री चार्ज कैरियर्स का क्या मतलब है?
आइए समझते हैं। अब आप देखो, ये हमारे पास न्यूक्लियस है और ये इसके चारों ओर इलेक्ट्रॉन घूम रहे हैं, ठीक है, इसके चारों ओर इलेक्ट्रॉन घूम रहे हैं और at the same time non metal में भी एक पॉजिटिव चार्ज है और उसके चारों ओर इलेक्ट्रॉन घूम रहे हैं। अब बच्चे इसको हम इस एग्जाम्पल से समझते हैं कि ये जो है हमारा घर है, ये जो एटम है हमारा घर है। अब क्या है, जो नॉन मेटल है इस घर में जो बच्चे हैं वो तो अपने पापा के साथ रहते हैं, ठीक है, वो अपने घर के बिल्कुल पास रहते हैं, पापा के साथ रहते हैं, वो पढ़ने बाहर नहीं गए हैं। लेकिन जो हमारे मेटल्स हैं उसके बच्चों को उनके पापा ने बाहर भेजा हुआ है पढ़ने के लिए, वो मान लो तुम हॉस्टल में रहते हैं। अब मुझे कमेंट सेक्शन में जल्दी से ये बताओ, जो बच्चे घर रहते हैं वो ज्यादा फ्री होंगे या फिर मैं कहूँ जो बच्चे घर रहते हैं उन्हें ज्यादा आजादी होगी, या जो हॉस्टल में रहते हैं उन्हें ज्यादा आजादी होगी? जो हॉस्टल में रहते हैं उन्हें ज्यादा आजादी होगी कि जा बेटा, मतलब हर बात के लिए पापा से पूछने की जरूरत नहीं है, पापा मूवी देखा हूँ। घर वाला बच्चा तो जा ही नहीं पाएगा, पापा कहेंगे रात को जाना ही नहीं है बाहर, या जाना ही नहीं है मूवी देखने है। या एट द सेम टाइम जो हॉस्टल में बच्चा रह रहा है, एक बार उसका दोस्त बोलेगा चल नहीं, उसको थोड़ा पुश की जरूरत होगी, नहीं भाई चल चल चलते हैं मूवी देखने चलते हैं, तो वो चला जाएगा, है ना, ये चला जाएगा ना कि ठीक है। तो यही इसमें मैं एग्जाम्पल बताना चाह रही हूँ, जब इलेक्ट्रॉन न्यूक्लियस के पास रहते हैं, जब बच्चा अपने घर रहता है तो उसके पापा यानी उसके पेरेंट्स की उसके ऊपर पकड़ मजबूत होती है कि बेटा तू नहीं जा सकता बाहर, तू नहीं फ्री हो सकता, तू फ्री नहीं हो सकता, तू आजाद नहीं है। ये नॉन मेटल की कहानी हो गई, इसीलिए उनमें फ्री इलेक्ट्रॉन मिलते ही नहीं है। मेटल्स में क्या है, जो ये इलेक्ट्रॉन है ये झट से बाहर चला जाएगा। क्यों चला जाएगा? क्योंकि ये तो फ्री है, इसके लिए ये तो हॉस्टल में रह रहा है, इसके पापा का तो जोर चल नहीं रहा। तो इसी वजह से जो पास वाले इलेक्ट्रॉन हैं उन्हें तो न्यूक्लियस पकड़ के जकड़ के अपने पास रख लेता है, लेकिन जब एटम बड़ा हो जाता है तो उसमें जो दूर वाला इलेक्ट्रॉन है it tends to go away. Tends to go away का मतलब वो थोड़ा फ्री होता है, अगर उसको थोड़ी सी भी एनर्जी मिलेगी, जैसे अगर दोस्त हॉस्टल में है, साथ वाले दोस्त थोड़ा सा भी बोलेंगे कि चल चल मूवी देखने चलते हैं, वो भाग जाएगा। इसी तरीके से इस इलेक्ट्रॉन को अगर थोड़ी सी भी एनर्जी मिलेगी ये भाग जाएगा, ये फुर्र हो जाएगा, है ना। ये बात समझ में आई? तो मतलब कि ये जो है, जो इलेक्ट्रॉन जो न्यूक्लियस से दूर है वो फ्री इलेक्ट्रॉन है, फ्री इलेक्ट्रॉन है या फिर फ्री चार्ज कैरियर है।
फ्री चार्ज कैरियर है, ठीक है। इसका मतलब है electricity कंडक्ट करने के लिए हमें फ्री चार्ज कैरियर की जरूरत है, ठीक है। अब आगे बढ़े, अब देखते हैं ये फ्री चार्ज कैरियर आखिर अपने एटम से जो हमारी वायर है उसमें मूव कैसे करते हैं, किसी तरीके से तो मूव करते होंगे। चलो हाँ जी, ये जीआईएफ देखिए, इससे पहले जो इलेक्ट्रॉन है, जो है, ऐसे फ्री इलेक्ट्रॉन्स, ये देखो ये फ्री इलेक्ट्रॉन्स है, ये हमारे पास कंडक्टर है, ये हमारे पास कंडक्टर है। तो इसी तरीके से इसमें ये फ्री इलेक्ट्रॉन्स और जो आयंस हैं ये रैंडम मोशन में हैं, रैंडमली इधर उधर इधर उधर इधर उधर चल रहे हैं। सिर्फ फ्री इलेक्ट्रॉन्स, बाकी सब इलेक्ट्रॉन्स बाउंड है न्यूक्लियस के, वो न्यूक्लियस के साथ ही हैं, ठीक है। देख ले आगे वायर में क्या होता है। हाँ जी, तो कंडक्शन ऑफ electric current आखिर वायर में होता कैसे है, ठीक है बच्चे, electric current वायर में कैसे होता है। अब बच्चा देखो, हमारे पास आपको ये एक जीआईएफ दिख रही होगी, I guess सबको विजिबल है। Computer ji can you tell me, ये सबको विजिबल है ना? हाँ जी, तो चलिए, ये जो है हमारे पास positive end of the battery है और ये हमारे पास negative end of the battery है। अब क्या करा, जब बैटरी क्या है, ये पोटेंशियल डिफरेंस हमने अप्लाई किया है, मतलब बैटरी क्या एक पुश अप्लाई किया है। जैसे हॉस्टल ने एक बच्चे में थोड़ा सा उसको पुश किया था ना कि चल बे-, बेटा मूवी देखने चलते हैं, चल भाई चल भाई आज मूवी देखने चलेंगे, आज तो तेरा भाई तुझे मूवी दिखा लेगा। ऐसी ये बैटरी कर रही है कि आजा तेरे को वायर में घुमा के लाता हूँ, तू फ्री है ना, आजा तेरे को वायर में घुमा के लाता हूँ। तो ये जो पॉजिटिव चार्ज है, इसने इससे बोला, इसने इससे क्या बोला, पहले वाले, पहले वाले एटम से, इसको दोबारा देखते हैं, ये देखो, इसने पहले वाले एटम को बोला कि मुझे अपना नेगेटिव, नेगेटिव चार्ज है, तू इधर आजा मेरे पास, मैं तुझे वायर में घुमा के लाता हूँ। क्या बोला इसने, इसने बोला आजा मैं तेरे को घुमा के लाता हूँ वायर में। इधर से नेगेटिव चार्ज देख, इसने हाथ मार के नेगेटिव चार्ज ले लिया। अब ये कह रहा है ओहो मैं तो पॉजिटिव चार्ज हो गया, अब मुझे तो इलेक्ट्रॉन चाहिए, न्यूक्लियस न्यूट्रल तो होना चाहेगा अपने आप को, तो वो क्या करेगा, इस साइड वाले से एक इलेक्ट्रॉन ले लेगा। अब फिर ये कहेगा मैं पॉजिटिव हो गया, मुझे भी न्यूट्रल बनना है, वो इससे ले लेगा, ठीक है। अगर मैं मान लो ये मेरी कॉपर वायर है और इसमें पांच कॉपर के एटम हैं, तो ये जो पांचों के पांचों हैं ये एक दूसरे से एक एक करके लेते रहेंगे और पहले दूसरे को देके पॉजिटिव बनेंगे, बाकी अपने दूसरे साइड वाले से लेके न्यूट्रल बन जाएंगे। अब बात आ गई इधर, इधर साइड वाले पे।
देखो इस, इस जीआईएफ को देखो, ये कह रहा है, दूसरे को कह रहा है pass the electron along please, उसने पास कर दिया, ये पॉजिटिव हो गया, pass me an electron please, ये भी कह रहा है मुझे इलेक्ट्रॉन पास करो। अब ये एंड वाला पॉजिटिव हो गया, ये क्या करेगा, बैटरी के टर्मिनल से, नेगेटिव टर्मिनल से एक इलेक्ट्रॉन खोस लेगा कि ला अब तू मुझे दे, मैंने उसे दे दिया ना, तू मुझे दे। इसी तरीके से अगर ये पूरी एक वायर में कनेक्टेड हो तो हमारा जो फ्री इलेक्ट्रॉन होता है वो वायर में कंडक्ट करता है। ठीक है बच्चा, मैं ठीक है बच्चा पार्टी, समझ में आ रहा है, समझ में आ रहा है स्टूडेंट्स? जल्दी give me a thumbs up, give me a just give me a thumbs up, जल्दी जल्दी। ठीक है, आगे बढ़े, आगे बढ़े। तो नेक्स्ट हमारे पास ये जीआईएफ देखो, ये दिखा रहा है कि ऐसे इलेक्ट्रॉन कैसे सारे एटम्स में जा जाके अपनी electricity को कंडक्ट करता है। ठीक है बच्चा, ठीक है बच्चा, ये समझ में आ गया, ये समझ में आ गया कि फ्री इलेक्ट्रॉन क्या है, हमारा हॉस्टल में रहने वाले बच्चे की तरह है कि वो थोड़ा फ्री है, वो एटम से बाहर निकल जाता है और जाके दूसरे एटम में पास ऑन कर करके कर करके कर करके हमारी पूरी वायर में जो है electricity कंडक्ट करता है। ये बात हुई क्लियर? जल्दी, मजा आ रहा है, मजा आ रहा है, जल्दी तो कमेंट बॉक्स में मुझे थोड़ा सा तो बताओ, मुझे तभी तो पता चलेगा कि आप लोग को मजा आ रहा है, है ना। चलिए नेक्स्ट चीज, how do we express electric current. अब इलेक्ट जो हमने इतना कुछ तो पढ़ लिया, अब electric current होता क्या है, हम उसे एक्सप्रेस कैसे करते हैं? बच्चा आप लोगों ने वाटर करंट के बारे में तो जरूर ही सुना होगा। क्या है वाटर करंट? जिस भी पाइप में से वाटर बह रहा है, किसी पाइप में से पानी बह रहा है, उसे हम क्या कहते हैं? वाटर करंट कहते हैं। वही एट द सेम टाइम जब हमारा किसी वायर में से चार्जेस बहते हैं, यानी कि इलेक्ट्रॉन्स बहते हैं या चार्जेस बहते हैं, उसको क्या कहते हैं? Electric current. इतनी सी बात सबको समझ में आई? Is it clear? Is it clear मेरे बच्चों? आगे चले, आगे बढ़े। ठीक है बच्चे, पानी किसी किसी पाइप में बहता है तो उसे electric current कहते हैं, और अगर इलेक्ट्रॉन या चार्ज कैरियर्स बह रहे हैं तो हम उसे electric current कहते हैं। वो था वाटर करंट, ये है electric current, बिल्कुल सेम। ये है देखो, इट इज एक्सप्रेस, कैसे एक्सप्रेस होता है? As a rate of flow of electric charges और इलेक्ट्रॉन थ्रू अ कंडक्टर। हम जब भी इलेक्ट्रिक चार्जेस की आपके इस चैप्टर में बात करेंगे, इलेक्ट्रॉन की ही बात करेंगे, क्योंकि फ्री इलेक्ट्रॉन्स ही हो सकते हैं, क्योंकि पॉजिटिव चार्ज तो फ्री होगा नहीं, तो हम अभी सिर्फ इलेक्ट्रॉन की बात कर रहे हैं फॉर अ टाइम बीइंग। ठीक है, अब बच्चा ये rate of flow of electron क्या है? जैसे मैंने आपको अभी बताया rate of flow of, sorry flow of water is water current, ऐसे ही rate of flow of charges is electric current. अच्छा, आपने रेट वर्ड कहीं और भी पढ़ा होगा, ये क्या है?
ये है हमारा acceleration, rate of velocity, rate of velocity, rate of doing work is power. ये सब बच्चों आपने पहले पढ़ा होगा। ये रेट का मतलब है डिवाइड में टी लगा दो, डिवाइड में टी लगा दो, इसका मतलब है rate of flow of electric charge का मतलब क्या है? इलेक्ट्रिक चार्ज को हम क्यू से रिप्रेजेंट कर रहे थे, अगर इसको डिवाइडेड बाय टी कर दे तो ये हमें electric current दे देगा। मतलब पर सेकंड या फिर कितने टी टाइम में कितना चार्ज हमारा फ्लो कर रहा है वही हमारा करंट है। क्लियर? क्लियर ये बात। सेकंड पॉइंट, सेकंड पॉइंट क्या कह रहा है? It is a scalar quantity. हमने दो तरह की क्वांटिटी पढ़ी हुई है, कौन सी? स्केलर और वेक्टर। स्केलर क्या है जिसमें हमें बस मैग्नीट्यूड बताना पड़े, वेक्टर क्या है जिसमें हमें मैग्नीट्यूड प्लस डायरेक्शन बतानी पड़े। तो हमारा electric current एक स्केलर क्वांटिटी है, इसका मतलब है कि हमें सिर्फ उसका मैग्नीट्यूड बताना पड़ेगा। ठीक है, it is a scalar quantity. ठीक है, ये बात क्लियर है। नेक्स्ट चीज, it is the flow of, it flows as a result of potential difference across the end of a conductor. It flows as a result of potential difference across the conductor. ये पोटेंशियल डिफरेंस क्या है मैम, अब ये बताओ। पोटेंशियल डिफरेंस बेटा वही है जो बैटरी प्रोवाइड कर रही थी, जो हमारे इलेक्ट्रॉन को पुश कर रही थी। अगर मैं मान लो ये मेरी वायर है, मैंने इसके चारों ओर कोई बैटरी कनेक्ट नहीं करी, क्या इसमें से इलेक्ट्रॉन फ्लो होंगे? क्या इसमें से इलेक्ट्रॉन फ्लो होंगे? नहीं होंगे। क्यों नहीं होंगे? क्योंकि वहां कोई पोटेंशियल डिफरेंस नहीं है। आगे हम इस चीज को बहुत इलेबोरेट तरीके से पढ़ने वाले हैं कि एक्चुअली में पोटेंशियल डिफरेंस करता क्या है या एक्चुअली में पोटेंशियल डिफरेंस कैसे आता है। ठीक है, ये चीज हम करने वाले हैं और यही जो रीजन है इसी की वजह से करंट फ्लो होता है, इसके बिना करंट फ्लो नहीं होगा। आगे बढ़े, ठीक है। अब बच्चे electric current की हमने ये पढ़ ली कि rate of flow of charge हमारा electric current होता है, I is equals to Q by T। याद कर लो इस चीज को, ये है हमारा चैप्टर का फॉर्मूला नंबर वन। इसके पहले हमने एक फॉर्मूला और करा है कि जो हमारा चार्ज होता है वो क्वांटाइज्ड होता है, मतलब इंटीजर मल्टीपल होता है E का। E क्या है हमारे पास? 1.6 point six into ten to power minus nineteen coulomb. ठीक है बच्चा, ठीक है। आप हमारी चार्ज का, हमारा electric current का सिंबल होता है आई, ये तो सबको पता है। आई से डिनोट करते हैं हम करंट को, आई से। नेक्स्ट, हम इसकी एसआई यूनिट क्या है? एम्पियर। और इसको लिखते कैसे हैं? एम्पियर को कैसे लिखते हैं? ए से। ठीक है बच्चा, ए से लिखते हैं हम। नेक्स्ट चीज, ये चीज तो ठीक है। Where I is the current, Q is the charge and T is the time for which the current is flowing. मतलब जितने टाइम के लिए करंट फ्लो कर रहा है उसी को हम करंट कहते हैं। Rate of flowing, rate of flow of charge is called the electric current. कोई दिक्कत, कोई परेशानी, कोई मुश्किल अब तक तो बताइए, जल्दी बताइए कमेंट बॉक्स में, मुझे जल्दी बताइए कि आपको कोई दिक्कत तो नहीं हो रही है। आगे बढ़े। अब बच्चे इतना तो पढ़ लिया, अब मैम ये एम्पियर क्या है इसको डिफाइन कर ले। ये एम्पियर मैं ऐसे लिख सकती हूँ, मैंने चार्ज की यूनिट लिख दी वन एम्पियर और इन दोनों की यूनिट लिख दी वन कूलम बाय वन सेकेंड, ठीक है। अब मैं इसको डिफाइन कर सकती हूँ। बच्चे एम्पियर की डेफिनेशन बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत बार एग्जाम में आ चुकी है, ठीक है, आ चुकी है एग्जाम में कि एम्पियर क्या होता है, इसको डिफाइन करो। तो अगर ये चीज अभी हम स्टार्ट कर रहे हैं, आगे हम बहुत सारी एसआई यूनिट्स की डेफिनेशन पढ़ेंगे, लेकिन बच्चा एक चीज आपको ध्यान में रखनी है, अगर आपसे कोई भी एसआई यूनिट की डेफिनेशन पूछ लेना, आप यही तरीका आजमाओगे। आपके पास फॉर्मूला होगा उस एसआई यूनिट का, जैसे यहाँ पे एम्पियर की डेफिनेशन पूछी है तो एम्पियर किसकी यूनिट है, चार्ज की, सॉरी करंट की। करंट का फॉर्मूला लिख लो और उनके फॉर्मूला में यूनिट्स पुट कर दो बस, और आगे वन वन लगा दो। इसी तरीके से हम डेफिनेशन लिख सकते हैं एसआई यूनिट की। क्या होगी, one ampere of the current is defined as the transfer of one coulomb of charge, transfer of one coulomb of charge per second. Per second का मतलब है वन सेकेंड में कितना चार्ज ट्रांसफर हो रहा है through the circuit is called one ampere. Clear है ये बात? One ampere is the transfer of one coulomb of charge per second through the circuit is called ampere, one ampere. Clear? अब तक सब समझ में आ रहा है? मजा आ रहा है? मजा आ रहा है? इतनी अच्छी अच्छी जीआईएफ्स लेके आई हूं मैं आप लोगों के लिए, आप लोग कमेंट क्यों नहीं कर रहे हैं? जल्दी से आगे बढ़े। अभी बच्चे हमारा लाइव सेशन होगा, हम उसमें इन सब चीजों के बारे में डिस्कशन जरूर करेंगे और मैं आपके लिए आने वाली क्लास में और भी इंटरेस्टिंग इंटरेस्टिंग चीजें लाने वाली हूँ। मैं सोच रही हूँ आपके लिए रिडल्स वगैरह भी ऐड करी जाए तो थोड़ा फन होगा ना क्लास में, थोड़ा मजा आना चाहिए क्लास में पढ़ने में, ठीक है। आगे बढ़े, चलिए। अब क्या है डायरेक्शन ऑफ कन्वेंशनल करंट क्या है मैम? कन्वेंशनल का मतलब क्या है? कन्वेंशनल का मतलब होता है ट्रेडिशनल। ट्रेडिशनल यानी कि जो हम चीज बहुत सालों से मानते हुए आ रहे हैं मैडम, ठीक है, जो हम बहुत सालों से चीजें मानते हुए आ रहे हैं वो चीज हमने करंट की वो डायरेक्शन देखनी है। मैंने बोला, मैंने अब तक यही डिस्कस किया कि नेगेटिव वाले पॉइंट से चार्ज निकलते, इलेक्ट्रॉन चलते हैं और पॉजिटिव की तरफ जाते हैं, क्योंकि नेगेटिव से निकल के पॉजिटिव की तरफ अट्रैक्ट होते हैं। जो हमने पहले वो हाथ वाली जीआईएफ देखी थी उसमें यहाँ पर बैटरी का पॉजिटिव टर्मिनल था, ठीक है, यहाँ बैटरी का पॉजिटिव टर्मिनल था, अरे चल जा, यहाँ बैटरी का पॉजिटिव टर्मिनल था, यहाँ बैटरी का नेगेटिव टर्मिनल था, यहाँ से जाके, यहाँ से जाके निकल रहे थे और किधर जा रहे थे, इधर जा रहे थे, है ना। कहाँ जा रहे थे इलेक्ट्रॉन? पॉजिटिव अपनी तरफ ले रहा था, पॉजिटिव अपनी तरफ ले रहा था, अपनी तरफ कैसे इलेक्ट्रॉन ले रहा था, ऐसे ले रहा था, और वो नेगेटिव पॉइंट से इधर की तरफ आ रहे थे। यही हो रहा था ना कि जो पॉजिटिव वाला था वो हाथ निकाल के अपनी तरफ इलेक्ट्रॉन ले रहा था, मतलब कि नेगेटिव टर्मिनल से पॉजिटिव टर्मिनल की ओर इलेक्ट्रॉन आ रहे थे। तो ये हो गया हमारे पास direction of flow of electron. At the same time आपके पास कन्वेंशनल करंट हमारा क्या है, it is opposite to the direction of flow of electron. Simple सी बात है, जो इलेक्ट्रॉन की डायरेक्शन है उससे अपोजिट डायरेक्शन हमारी करंट की है। तो बच्चों आपके मन में एक क्वेश्चन आ रहा होगा कि ऐसा क्यों, ऐसा आखिर क्यों है? कोई तो रीजन होगा ना कि आपके पास ऐसा क्यों हो रहा है। ऐसा बच्चे क्यों ना हमने जो फ्लो ऑफ इलेक्ट्रॉन था उसी की डायरेक्शन को करंट की डायरेक्शन रख दी। इसके पीछे बच्चे एक रीजन है। जब आज से बहुत साल पहले यानी कि 600 बीसी के अराउंड जब हमारा electric current था, हमने तभी डायरेक्शन तय कर ली थी कि वो पॉजिटिव से नेगेटिव जाएगा। जो इलेक्ट्रॉन का कॉन्सेप्ट था ये बहुत सालों बाद आया कि हाँ भाई जो इलेक्ट्रॉन है वो तो आखिर में नेगेटिव टू पॉजिटिव की तरफ जाते हैं, है ना। ये कॉन्सेप्ट बहुत बाद में आया था, उससे पहले ही करंट के बारे में सब लोग अपना मन बना लिया था, सबने अपना ट्रेडिशन बना लिया था, हम इसी डायरेक्शन को करंट की डायरेक्शन लेंगे। उसके पीछे क्या रीजन था? अब अच्छा, आप अपने घर में पानी की टंकी रखते हैं, वो थर्ड फ्लोर पे, सेकंड फ्लोर पे, या जो आपके पास हाईएस्ट फ्लोर होता है वहां रखते हैं। क्यों रखते हैं? ताकि आसानी से पानी ऊपर से नीचे आ जाए। या फिर आपके पास जब तक कोई चीज ऊंची नहीं होती, यानी कि कोई चीज ज्यादा नहीं होती, वहां से कम की तरफ नहीं आ सकती। सेम टाइम अगर आपके पास, जैसे आपके पास एक कॉफी का मग है, कॉफी का मग आप भी थोड़ी देर एनवायरनमेंट में छोड़ दोगे तो जो इसमें से हीट होगी वो एनवायरनमेंट में ट्रांसफर हो जाएगी और ये कॉफी का कॉफी का मग ठंडा हो जाएगा। क्यों होगा? क्योंकि जो हमारा हीट है वो हमेशा कोल्ड से हॉट से कोल्ड की तरफ जाने की कोशिश करती है, यानी कि ज्यादा टेम्परेचर से कम टेम्परेचर में जाने की कोशिश करती है। हर चीज की बच्चे यही टेंडेंसी होती है। जैसे हमारे पास जो प्रेशर होता है उसका भी यही सीन होता है, ज्यादा से कम, है ना। यही जो सीन होता है यही होता है कि हमारा ज्यादा से कम की ओर चीजें जाती हैं। इसीलिए जो हमारे साइंटिस्ट थे उन्होंने भी बोल दिया पॉजिटिव वाला ज्यादा है, नेगेटिव वाला कम है, तो हमारा electric current ज्यादा से कम ही जाएगा। बस बस हमारे पास जो कन्वेंशन है हम उसी के अकॉर्डिंग चलेंगे। आज के बाद जब हम electric current की बात करेंगे वो हम पॉजिटिव से नेगेटिव की बात करेंगे, फ्लो के अपोजिट।
ये बात ठीक है बच्चे, आई समझ में? आगे बढ़ते हैं। आगे क्या है? अरे आगे तो एक क्वेश्चन है, सॉल्व करें जल्दी से। मैं थोड़ा साइड हो रही हूँ, आपको मैं 30 सेकंड का टाइम देती हूँ और आप इसको जल्दी से सॉल्व करके मुझे कमेंट बॉक्स में आंसर बताइए। स्टार्ट। जल्दी से इसका आंसर आप कमेंट बॉक्स में मेरे को बताइए। इसका आंसर ए होगा मैम, बी होगा मैम, सी होगा या डी होगा। बच्चे अगर आपको ऐसे ही प्रैक्टिस करनी है, मैं आपके लिए ऐसे बहुत सारे क्वेश्चंस लाऊंगी, बट आपको रिस्पॉन्स करना होगा। अगर मुझे कमेंट बॉक्स में रिस्पॉन्स अच्छा मिला मैं तभी क्वेश्चन ऐड करूंगी, वरना मेरी भी इतनी मेहनत क्यों वेस्ट जाए, है ना। तो बच्चे आपको बहुत अच्छे से रिस्पॉन्स करना है, अच्छा लगा, बुरा लगा, कैसा लगा, आपको सब चीजों का रिस्पॉन्स करना है। जल्दी से, आपका टाइम खत्म होने वाला है। चलिए अब देखते हैं। Calculate the number of electron constituting one coulomb of charge. मतलब चार्ज कितना है, वन कूलम है, और उसमें मुझे बताना है कितने नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन है। मैंने चार्ज की प्रॉपर्टीज पढ़ाते हुए आपको एक फॉर्मूला बताया था, Q is equals to N E। मतलब हमारे पास जो चार्ज है वो क्वांटाइज्ड है, जो इंटीजर मल्टीपल में है। अब हमसे यही इंटीजर ही पूछा है कि calculate the number of electron constituting one coulomb of electron, one coulomb of charge. मतलब हमें चार्ज दिया हुआ है, ई की वैल्यू हमें पता है, हम एन की वैल्यू निकाल सकते हैं। कैसे? मतलब एन की वैल्यू आ जाएगी Q upon E। कितना है Q? वन कूलम, और ये कितना है, E की वैल्यू कितनी होती है 1.6 point six into ten is to power minus nineteen coulomb. Madam क्या हो जाएगा आंसर? क्या हो जाएगा आंसर? ठीक है, यहां तक बात समझ में आई या नहीं आई? यहां तक बात समझ में आई या नहीं आई? जल्दी से कमेंट बॉक्स में बताओ। अब इसको सॉल्व करोगे तो क्या आएगा आंसर? क्या आएगा आंसर? इसका आंसर आएगा 6.25 into ten to the power eighteen, ये होगा नंबर। ठीक है, देख ले। ठीक है, पॉइंट सिक्स टू फाइव आएगा। मैंने एक जीरो उधर ले ली और टेन पावर एटीन कर दिया, एंड हमारा आंसर इज सी। जिन जिन बच्चों ने आंसर में सी करा है, वेल डन मेरे बच्चों, वेल डन। बाकी जिनका गलत है आप प्लीज इसको प्रैक्टिस करिए, हम और क्वेश्चंस आगे की क्लासेस में प्रैक्टिस करेंगे। आगे बढ़ लें, electric current पढ़ लिया। अब मैम अगर मैंने electric current जो सर्किट में बह रहा है मैं वो मेजर कैसे करूंगा?
उसके लिए हमारे पास ये डिवाइस है। क्या बोलते हैं हम इस डिवाइस को? एमीटर बोलते हैं बच्चों। क्या बोलते हैं? एमीटर बोलते हैं। And it is always connected in series with the device. Ma'am इसका क्या मतलब है? सीरीज में कनेक्ट करने का मतलब क्या है बच्चे? ऐसे कनेक्ट करना है, यहाँ रेजिस्टेंस है, एक ही लाइन में कनेक्ट करना है। बाकी अभी हमारी आने वाली क्लासेस में हम सीरीज कनेक्शन पैरेलल कनेक्शन पढ़ने वाले हैं, वहां और क्लियर कर देंगे कि सीरीज और पैरेलल कनेक्शन क्या होता है। ठीक है बच्चा, मतलब कि जितना भी करंट इस सर्किट में फ्लो करेगा वो हमें इस मीटर में पता चल जाएगा। मिली एम्पियर करे, माइक्रो एम्पियर करे, एम्पियर करे, हमें सब इसमें पता चल जाएगा कि कितना करंट है हमारे पास। ठीक है, आगे और क्या है? और ये गैल्वेनोमीटर है, ये भी करंट मेजर करने के काम आता है, लेकिन एमीटर से डिफरेंट कैसे है फिर ये मैम? ये बच्चे स्मॉलर करंट मेजर करने के लिए आता है, जो हमारे नैनो एम्पियर की रेंज के या उससे भी छोटे जो करंट होते हैं उसके लिए आता है। ऐसे करंट्स को हम सेंसिटिव करंट्स बोलते हैं। सेंसिटिव करंट क्या होते हैं? सेंसिटिव करंट का मतलब है बेटे बहुत ही छोटे, जिनको हमारा जो नॉर्मल एमीटर है वो डिटेक्ट ही नहीं कर पाता या उसकी इतनी रेंज ही नहीं होती कि वो डिटेक्ट कर पाए। ये हमारे पास गैल्वेनोमीटर है। अब हमारे पास एमीटर और गैल्वेनोमीटर में डिफरेंस क्या है, ये देख रहे हो आप। इसकी जो गैल्वेनोमीटर की जीरो है ये बीच में है, इधर भी जा सकती है ये सुई, इधर भी जा सकती है। सेम एमीटर में जो हमारा जीरो था वो एक्सट्रीम लेफ्ट पे था, एक साइड में ही बताता है ये रीडिंग, है ना। तो अब हम अगर आगे, आगे देखें कि इसके बीच में है, इधर भी सेम रीडिंग है, उधर भी सेम रीडिंग है, इसका क्या मतलब है बच्चों? अगर आप गैल्वेनोमीटर का सिंबल ये होता है जी एंड एमीटर का सिंबल होता है, एमीटर का क्या सिंबल होता है? एमीटर का सिंबल होता है गोले में ए बना दो, ये हमारा एमीटर सिंबल हो गया। तो बच्चे अगर हम गैल्वेनोमीटर को अपने सर्किट में लगा दें, ये भी सीरीज में कनेक्ट करना है, जैसे हमारा ये सर्किट था, ठीक है, और हम अपनी बैटरी कनेक्ट कर दें और करंट फ्लो अगर इस डायरेक्शन में होगा, मान लो ये गैल्वेनोमीटर है, यही वाला जो लगा है, और करंट इस डायरेक्शन में फ्लो होगा तो सुई यहाँ डिफ्लेक्ट कर देगी, अगर इस डायरेक्शन में फ्लो होगा तो सुई यहाँ डिफ्लेक्ट कर देगी। इसका क्या मतलब है? It can show the direction of electric current flowing, मतलब ये जो डायरेक्शन ऑफ करंट है वो भी बता देगा कि किस डायरेक्शन में करंट फ्लो कर रहा है, इधर लेफ्ट और राइट, जो एमीटर नहीं बता पा रहा था।
तो हमारे पास ये दो डिवाइसेस हैं जो हमारे करंट मेजर करने के काम आते हैं। ठीक है बच्चा, ठीक है बच्चा पार्टी, तो हम आगे की चीजें नेक्स्ट नेक्स्ट लेक्चर में डिस्कस करेंगे। Thank you so much for watching this video and आप जुड़े रहें Doubtnut के साथ, आपकी लेक्चर सीरीज देखते रहें। I hope you are happy and अगर आपको कोई भी डाउट हो तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। Thank you so much.